पैसा अच्छा है या बुरा है? आज मैं एक ऐसे सब्जेक्ट पर बात करने के लिए जा रहा हूं जिसके ऊपर हम जितनी डिबेट या आर्ग्यूमेंट करें उतना कम है, बिकॉज हमारी ट्रेडिशनल बिलीफ्स जो है उसे आज हम चैलेंज करने के लिए जा रहे हैं। Hi friends, I am Sneh Desai, life coach and business coach. आने वाली पांच मिनट के दौरान आप ये फिगर आउट करेंगे कि आपकी जिंदगी में अगर आप फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे हैं तो उसके पीछे की वजह क्या है। दोस्तों, पैसा अच्छा है या बुरा है, ये हमेशा एक ऐसा सब्जेक्ट रहा है कि जिसे लेकर के हम कंफ्यूज्ड रहे हैं। हमारे माता-पिता, परिवार वाले, आसपास का समाज हमें काफी बार ये कहता है कि पैसा हाथ का मैल है, पैसा पेड़ पर नहीं उगता है, पैसा सारे फसाद की जड़ है, पैसा हमें खुशी नहीं दे सकता, अगर आपकी जिंदगी में प्यार है तो आपको पैसों की जरूरत नहीं है। ये सारी बातें हम बरसों से सुनते आए हैं एंड बिकॉज ऑफ दैट कहीं ना कहीं हमें फील आ जाता है, हम ये मानना शुरू कर लेते हैं कि हाँ यार, पैसा सब कुछ तो नहीं है, उसके पीछे भागना नहीं चाहिए, जीना नहीं चाहिए। मगर दोस्तों, दूसरे साइड पर कुछ और सच हम जिंदगी के जानते हैं। कहीं ना कहीं ऐसा कहा जाता है कि खाली जेब जो है ना, उसका वजन सबसे ज्यादा होता है। या फिर अगर एक मां के दो बेटे हैं जिसमें से एक बेटा पैसा उड़ा रहा है और दूसरा बेटा पैसा कमाकर घर लेकर आता है, तो वो मां का झुकाव भी उस बेटे के प्रति ज्यादा होता है कि जो परिवार की जिम्मेदारी उठा रहा है, कमा करके घर लेकर आ रहा है। मैं कहना यह चाह रहा हूं दोस्तों कि हम पैसों को बुरा मानते हैं, लेकिन मंदिर के अंदर आप देखेंगे कि डोनेशन बॉक्सेस हैं, स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन में चैरिटी करने के लिए कहा जाता है। तो ये कंफ्यूजन इतना सारा क्यों है? एक साइड पर हम कहते हैं कि पैसा सारे फसाद की जड़ है, सभी प्रॉब्लम्स लेकर आता है, और दूसरे साइड पर दोस्तों उसे मां लक्ष्मी का या कुबेर का हम रूप मानते हैं। तो ये जो कंफ्यूजन है ना कि पैसा अच्छा है या बुरा है, या पैसा हमें अच्छा या बुरा बनाता है। बट एक बात कहूं दोस्तों, पैसा हमें अच्छा या बुरा बना नहीं सकता। पैसा सिर्फ और सिर्फ हम जो है उसे मैग्नीफाई करता है। जैसे कि अगर मेरे पास यहां पर एक नाइफ है, वैसे ये बटर नाइफ है, मगर <laughs> अगर एक ओरिजिनल नाइफ हो तो इस नाइफ के द्वारा मैं किसी को हर्ट कर सकता हूं और उसी नाइफ के द्वारा अस्पताल में किसी की जान भी बचाई जा सकती है। तो मुझे बताओ कि उसमें नाइफ का क्या दोष है? नाइफ तो एक टूल था ना, उसका इस्तेमाल आपने कैसे किया उसके ऊपर डिपेंड करता है। बस एग्जैक्टली वैसे दोस्तों, क्या आपको ये पता है एंड दैट इज कि आप जब कभी भी पैसा कमाएंगे तो आपके अंदर जो है वो ही बाहर आएगा। एक अच्छा इंसान जब पैसा कमाता है तो वो और ज्यादा लोगों की मदद कर पाता है, और जब एक बुरा इंसान पैसा कमाता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों यू नो वो उसी पैसों को और बुराई के लिए इस्तेमाल करने वाला है। सो एक्चुअली पैसा अच्छा या बुरा नहीं है। पैसा आपकी जिंदगी में खुशियां या दुख लेकर नहीं आ सकता। अगर आप एक खुश इंसान हैं, आप खुश रहना जानते हैं, तो पैसा आएगा तो आप और ज्यादा खुश रहेंगे, अपने आसपास खुशियां बांटेंगे। लेकिन अगर आप एक दुखी इंसान हैं तो आप देखेंगे कि पैसा आने के बाद भी कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी में दोस्तों दुख बढ़ने वाला है। सो, मैं आपसे पूछता हूं कि आप पैसों को अच्छा मानते हैं या बुरा मानते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। दूसरा, समथिंग वेरी पावरफुल, कि आपकी जिंदगी में अगर पैसा आएगा तो आप लोगों का अच्छा करना चाहेंगे, भला करना चाहेंगे और कैसे लोगों की मदद करना चाहेंगे। फ्रेंड्स, सच ये है कि आप जो मानोगे वही होने वाला है। तो अगर आप पैसों को बुरा मानेंगे और आपकी जिंदगी में पैसा आएगा तो प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। आप पैसों को अच्छा मानेंगे, आपकी जिंदगी में पैसा आएगा तो आप और भी अच्छी जिंदगी जीने वाले हैं। So now you have to take that call, क्योंकि आपकी बिलीफ सिस्टम्स जो है वो आपकी जिंदगी को बनाती है। और इसलिए अगर अभी तक आपने फाइनेंशियली स्ट्रगल किया है तो पैसों को लेकर शायद कुछ नेगेटिव बिलीफ्स हमारी थी, and now it's time to change that. Start respecting money, start accepting money and start loving money. And when that will happen, तो आपकी जिंदगी में और ज्यादा पैसा आप मैनिफेस्ट कर पाएंगे और और एक बेहतर जिंदगी जी पाएंगे और अपने आसपास के लोगों की मदद भी कर पाएंगे। दोस्तों, आज आपने क्या सीखा इस पांच मिनट के वीडियो से मुझे जरूर बताएं, और इस टाइप के कौन से टॉपिक्स पर आप कुछ सीखना चाहेंगे मुझे कमेंट में लिख करके बताएं, सेव करके शेयर कर दो इस वीडियो को, क्योंकि हर दिन मैं पांच मिनट आपके साथ इसी तरह से लाइव होने वाला हूं आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए। All the best guys.